Yo guys, my name is Kicks Trades. I am in Pakistan right now. I have $500,000 on my
इस वीडियो को छोड़ के हरगिज़ कहीं मत जाइएगा। हम आपको आज बताने लगे कि अगर मदद की जाए तो इतना दिल खोल के कर दें कि दोबारा उस शख्स को कभी मदद लेने की ज़रूरत ही ना पड़े। आइए देखते हैं इस वीडियो में ये मदद आखिर करते कैसे। हम चाहते हैं कि आप हमारी वीडियो से हमेशा कुछ ना कुछ सीखें। आज की इस वीडियो में आपको ऐसा ही कुछ सीखने को मिलेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि रमज़ान की आमद आमद है और रमज़ान आने से पहले हमारे दरमियान दो किस्म के लोग होते हैं। एक वो लोग होते हैं जो सोच रहे होते हैं कि सहरियाँ कहाँ करनी है और अफ्तारियाँ कहाँ पे, कौन से रेस्टोरेंट में सहरी की बेस्ट डील चल रही होगी और कौन सा रेस्टोरेंट अफ्तारी में कौन कौन से खाने खिलाने वाला है। और एक दूसरे किस्म के लोग हैं, ये वो लोग हैं जिनको फ़िक्र पड़ी होगी कि रमज़ान की आमद आमद है और घर में ग्रॉसरी नाम की नहीं है, वो बच्चों को क्या खिलाएंगे, कैसा रखा जाएगा और सहरियाँ कैसे होंगी, आखिर अल्लाह की इबादत करने का यह महीना कैसे गुजारा जाएगा। बहुत से सफ़ेद पोश लोग इसी मुश्किलों का शिकार होंगे। इसीलिए अल्लाह ताला ने इस महीने में हम सबको zakat देने का हुक्म दिया था। अल्लाह ताला जानता था कि यही वो महीना होगा मुसलमानों के ऊपर फाइनेंशियल सख्तियाँ आएंगी, बच्चों के कपड़े, ईद के लवाजमात, सहरी और अफ्तारियों के इजाफी खर्चे, इन सब बातों की वजह से अल्लाह ताला ने फरमाया था कि zakat देनी हुआ करे तो इस महीने में दिया करो। हमारे यहाँ zakat देने वाले भी दो किस्म के लोग हैं। मिसाल के तौर पर अगर किसी अमीर आदमी की zakat पाँच लाख रुपए बनती है तो वो zakat कुछ यूँ देता है कि हर गरीब को दो दो पाँच पाँच दस दस हज़ार रुपया देना शुरू कर देता है। जबकि इस्लाम में ये तरीका जायज़ तो है, लेकिन सही तरीका कुछ और है। ऐसा ही एक तरीका पिछले दिनों एक नौजवान ने इख्तियार किया।
hands. The first hard worker I see, I'm gonna give him the money.
यकीन करें उसका ये जज्बा देख के दिल अश अश कर उठा। इस नौजवान ने सबको हैरत में मुब्तला कर दिया। ऐसा भी नहीं कि नौजवान कोई बहुत मशहूर आदमी है, लेकिन इसने जो हरकत की, सही मायनों में इसने हमें बताया कि zakat आखिर ऐसे दी जाती है। मतलब zakat ऐसे दो कि दोबारा किसी को zakat मांगने की ज़रूरत ही ना पड़े। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि ये नौजवान जेब के अंदर पाँच लाख रुपए की एक खट्टी डाल के घूम रहा है। इसकी इंग्लिश का एक्सेंट बता रहा है कि किसी बाहर के मुल्क का, ये पाकिस्तान में अपने मुल्क में आया हुआ है और किसी की मदद करना चाहता है। अब ये मदद zakat की मद में या खैरात की मद में इसको रहने देते हैं, लेकिन इसकी मदद करने का तरीका देखें।
अस्सलाम वालेकुम। ये क्या बेच रहे हो आप?
ये पापड़ भी
किसको बेचते हो?
ये खुद ला रहा है मजी से रेड़ी पर फिर जुड़ के बेच।
ये पूरे पाँच लाख रुपए जेब में डाल के फिर रहा है और ये ढूंढ रहा है कोई ऐसा बंदा जिसकी ये मदद कर सके। और ये देखें, इसको एक बंदा मिल गया, लेकिन ये इसकी मदद करने से पहले झिझक रहा था।
कितना टाइम से कर रहे हो?
इसको समझ नहीं आ रही थी कि डायरेक्ट इसको कैसे कहे मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ।
डेढ़ साल हो गया था होने वाला।
इसने हीले बहाने से इस शख्स से पूछा कि तुम क्या बेच रहे हो।
साल। कितना कमाते हो दिन में?
उस शख्स ने फ़ौरन अपनी बोरी उठाई और उसको खोल के दिखाया कि मैं ये चीज़ें बेच रहा हूँ।
दिखाएं दिखाएं क्या है इसके अंदर।
इस लड़के ने बड़े ही तरीके के साथ इसको पैसा देने की कोशिश की तो इस शख्स ने, जो खुदा का ख़ास बंदा था जिसकी मदद के लिए आज ये नौजवान मुख्तस हुआ था, उसने फ़ौरन इनकार कर दिया।
एक कितने का है? दस। ठीक है, सारा सारा बैग मुझे दे दे या आप ले पकड़ पकड़। पकड़ना।
हालांकि ये बहुत ज़्यादा रकम थी। ये लड़का तमाम पाँच लाख रुपए इस बंदे को देना चाह रहा था।
$500,000.
आखिर बहुत तगो के बाद ये लड़का कामयाब हो गया और इसने इस गरीब शख्स को पाँच लाख देने में कामयाबी हासिल कर ली।
Want to take it? रख लें, आपकी है। सही है, आपके हैं।
इस वीडियो को बताने का मकसद ये है कि ये है सही तरीका किसी की भी मदद करने का, कि किसी शख्स की ऐसी मदद कर दो कि उसको दोबारा कभी ज़िंदगी में किसी से मदद मांगने की ज़रूरत ना पड़े। आज इस गरीब शख्स को पाँच लाख रुपए मिल गए हैं। अब इस पाँच लाख से ये अपना कारोबार कर सकता है, या अपनी झोपड़ी को मकान में तब्दील कर सकता है, या अपनी ज़िंदगी का कोई भी मसला, कोई भी गम फौरी दूर कर सकता है। और शायद वो ज़रूरत और गम दूर करने के बाद इसको कभी भी ज़िंदगी में zakat या खैरात की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये लेने वाले हाथ से यकदम देने वाला हाथ बन जाएगा। तो दोस्तों, आपको इस वीडियो से बस यही बताना था कि आखिरकार किसी की मदद करने का सबसे बेहतरीन तरीका यही होता है कि अगर आपको अल्लाह ताला ने तौफीक दी है तो आप उस शख्स की एक दफ़ा में इतनी मदद कर दें कि उसको दोबारा कभी मदद मांगने की ज़रूरत ना पड़े। अल्लाह ताला इस नौजवान को इंशाअल्लाह ताला अपने ख़जानों में से बहुत नवाजेगा। इस नौजवान ने बड़े ही दिल गुर्दे का काम किया है। हम आए दिन यूट्यूब पर बहुत सी वीडियोस देखते हैं, काफ़ी यूट्यूबर्स पाँच पाँच हज़ार रुपये बांटते फिर रहे होते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि वो कम दे रहे हैं, हम तो सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं कि अगर अल्लाह ताला ने आपको तौफीक दी है तो यकीन करें मदद करने का सही तरीका है ही यही।